नमस्कार दोस्तों, मैं drminakshisingh, आप सभी का मेरे channel Dr.Minakshi Homoeopathic consultant पे बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ डेंगू फीवर के बारे में, जिससे कि बहुत सारे लोग सफ़र कर रहे हैं, पर ईयर बहुत सारी डेथ हो रही है, डेथ रेट जो है वो बढ़ता जा रहा है। तो आज मैं आपको बताऊंगी ऐसे कौन-कौन से होम्योपैथिक मेडिसिन्स हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हैं अगर आप डेंगू फीवर से सफ़र कर रहे हैं। और साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगी एक प्रिवेंटिव मेडिसिन के बारे में भी, जो कि बहुत ही अच्छी है। अगर, अ, डेंगू का सीज़न चल रहा है तो आप उस मेडिसिन को डेली ले करके उससे बच सकते हैं। इससे आपका जो प्लेटलेट काउंट है वो भी नॉर्मल रहता है। तो अपना वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकॉन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे कि जब मैं अपना अगला वीडियो अपलोड करूँ तो उसका इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच सके। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले जानेंगे कि डेंगू फीवर है क्या। डेंगू फीवर, जिसको आप ब्रेकबोन फीवर के नाम से भी जानते हैं, ब्रेकबोन फीवर इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें हड्डी में एकदम तोड़ देने वाला, अ, बुखार आता है, बहुत ज़्यादा असहनीय पेन होता है बोन्स में, इसको हड्डी तोड़ बुखार भी कहा जाता है। इसका जो कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है वो एक मॉस्किटो है। मॉस्किटो का नाम है एडीज़ एजिप्टाई मॉस्किटो, जिसके द्वारा ये फैलता है। डेंगू एक्चुअली एक वायरल डिजीज़ है और ये मच्छर के द्वारा फैलता है, जिसका नाम मैंने आपको बताया एडीज़ एजिप्टाई। तो इसके लक्षण क्या-क्या मिलेंगे अगर कोई सफ़र कर रहा है डेंगू फीवर से, किसी में शुरुआती लक्षण क्या आएंगे? सबसे पहले जो मच्छर जब आपको काटेगा तो उसके काटने के बाद से आपको जो सबसे पहला सिम्टम हेडेक स्टार्ट होगा। हेडेक के बाद body ache, body ache means कि आपके बोन्स में धीरे-धीरे आप देखेंगे पेन शुरू होगा और फीवर आएगा। फीवर हाई ग्रेड हो सकता है, लो ग्रेड से हाई ग्रेड तक जा सकता है। आपका ब्लड प्रेशर धीरे-धीरे लो जाने लग जाएगा, ब्लड प्रेशर के साथ हार्ट रेट भी कम हो जाएगा। आइज़ में रेडनेस मिलेगी, रेडनेस के साथ साथ पेन मिलेगा क्योंकि हेडेक भी प्रेजेंट है आपको। और फेस पर पिंक पिंक दाने मिलेंगे छोटे छोटे से। इसके अलावा कमजोरी मिलेगी, भूख नहीं लगेगी, एनोरेक्सिया के लक्षण दिखाई देंगे, बिल्कुल खाने का मन नहीं होगा। और बॉडी एक और हेडेक तो इसमें बहुत ही कॉमन सिम्टम है अगर आप डेंगू से सफ़र कर रहे हैं तो। सेकेंड स्टेज में, अ, जो टेम्परेचर है वो थोड़ा कम होगा, साथ ही साथ स्वेटिंग होगी और जो मरीज है वो खुद में थोड़ा सा बेटर महसूस करेगा। बट थर्ड स्टेज आते ही टेम्परेचर जो है वो पहले से ज़्यादा हाई हो जाएगा और पूरे शरीर में लाल दाने भी निकल सकते हैं। और बॉडी एक जो है असहनीय होगा, बोन्स में पेन बहुत ज़्यादा प्रेजेंट रहेगा।
आप अगर ब्लड टेस्ट कराएंगे तो आपको पता चलेगा कि आपका प्लेटलेट काउंट जो है वो धीरे धीरे गिरता जा रहा है। तो इसके लिए आप जो जांच कराएंगे वो एन एस वन है। ये जांच आपको शुरुआती पाँच दिनों में, लक्षण आने के पाँच दिन में आप करेंगे तो बिल्कुल एग्जैक्ट आपको पता चलेगा। या खून की जांच होती है जो कि आपको डेंगू को आइडेंटिफाई करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपको डेंगू फीवर है। इसके अलावा आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आप कैसे, अगर आप में ऐसे लक्षण दिख रहे हैं, Symptoms आ रहे हैं, आपको डेंगू फीवर हो रहा है, तो इसमें आप क्या घरेलू उपाय कर सकते हैं, किस तरह से खुद को बचा सकते हैं। अगर ये इतने Symptoms आने के बावजूद अगर जो लापरवाही दिखाते हैं घर वाले, मरीज़ लापरवाही दिखा रहे हैं, समय पे Treatment नहीं ले रहे हैं, अपने आप मेडिसिन लेकर के फीवर की खाते जा रहे हैं, तो एक टाइम ऐसा भी आता है कि इसकी वजह से मरीज़ कोमा में भी जा सकता है और साथ ही साथ में डेथ भी हो सकती है, क्योंकि इसके जो लक्षण है वो बहुत ही घातक होते जाते हैं। तो इसलिए समय पर Treatment कराना बहुत ज़रूरी है। आप अपने खून की जांच कराइए, उससे आपको पता चलेगा कि या कहीं आप डेंगू फीवर से सफ़र तो नहीं कर रहे हैं। इस बीमारी में जो प्लेटलेट काउंट है वो धीरे धीरे घटता जाता है, उसकी वजह से और भी ज़्यादा परेशानी बढ़ सकती है। तो अब हम बात करेंगे कि इसमें आप क्या Prevention ले सकते हैं, घर में कौन से घरेलू उपचार कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको गिलोय लेना है, दो से तीन ग्राम आप गिलोय लें और उस गिलोय को पानी में डाल करके पाँच से छः तुलसी पत्ता डालें, अच्छे से बॉईल कर लें। जब वो आधा रह जाए पानी तो फिर मीन्स एक गिलास पानी लीजिए, जब वो आधा गिलास रह जाए तो उस काढ़ा को आप पी लीजिए। अगर आपको कड़वा लग रहा है तो आप उसमें गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको इस तरह से आप दो से तीन बार दिन में रिपीट कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें प्लेटलेट काउंट है वो भी धीरे धीरे कम होने लग जाता है। तो इसके लिए आपको पपीते के पत्ते यूज़ करने हैं। पपीता का पत्ता या कच्चा पपीता आप सेवन कर सकते हैं। पपीते का पत्ता लेकिन बहुत ही बेनिफिशियल रहता है। आप नॉर्मली भी इसको चबा के खा सकते हैं और अगर चबा के नहीं खा पा रहे हैं इन पत्तों को तो पानी में डाल करके पाँच छः से पत, पाँच छः पत्ते और उसको अच्छे से बॉईल करके उस पानी को पिए दिन में कई बार। तो इससे भी आपका जो प्लेटलेट काउंट है वो धीरे धीरे नॉर्मल होने लग जाता है। तो ये आपको घरेलू आप घरेलू उपचार कर सकते हैं। नेक्स्ट आप बात करते हैं कि कौन कौन सी ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जो कि डेंगू फीवर में यूज़ हो सकती हैं और उनसे आपको रिलीफ मिलेगा। तो सबसे पहले मैं एक प्रिवेंटिव मेडिसिन बताऊंगी जो कि कोई भी यूज़ कर सकता है अगर आसपास में डेंगू का माहौल चल रहा है मच्छर अधिक मात्रा में है, डेंगू फैल रहा है आपके एरिया में, तो इसके लिए होम्योपैथिक मेडिसिन है Eupatorium, Eupatorium perforatum. इसको 200 पोटेंसी में लेना है अगर आप as a preventive medicine use कर रहे हैं तो। तो दो बूंद सुबह आपको लेना है इस मेडिसिन का, आ, सीधे जीभ पे लीजिए या फिर अगर आपको कड़वा लग रहा है तो आप एक चम्मच पानी में डाल के भी ले सकते हैं, और अगर बच्चा छोटा है तो वन ड्रॉप मेडिसिन यूज़ की जा सकती है सुबह सुबह। तो जब तक ये डेंगू का सीज़न चल रहा है आप तब तक भी इसको लगातार यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको फीवर है, डेंगू हो गया है, तो आपको कौन सी मेडिसिन यूज़ करनी है, इसके लिए बेस्ट मेडिसिन सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो कि डेंगू के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है, उस मेडिसिन का नाम है Eupatorium perforatum. Eupatorium perforatum जो है अगर ब्रेकबोन फीवर है यानी हड्डी तोड़ बुखार है, आपकी जॉइंट्स में पेन है, साथ में फीवर है, तो इसके लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इस मेडिसिन को थर्टी पोटेंसी में यूज़ करें। थर्टी पोटेंसी में सुबह, दोपहर, शाम, दिन में तीन बार दो दो बूंद इस मेडिसिन का यूज़ करना है। नेक्स्ट मेडिसिन जो कि है Cinchona officinalis. Cinchona officinalis को भी थर्टी पोटेंसी में यूज़ करना है। ये भी अगर आपको फीवर है, फीवर के साथ ठंड की भी स्टेज आ रही, ठंड भी लग रहा है, तो उसमें भी बहुत ही इफेक्टिव है, आप ये मेडिसिन ले सकते हैं। इस मेडिसिन को भी दो दो बूंद सुबह, दोपहर, शाम, दिन में तीन बार यूज़ करना है। नेक्स्ट मेडिसिन जो कि है Gelsemium. Gelsemium को भी थर्टी पोटेंसी में यूज़ करें। अगर आपको फीवर के साथ में वीकनेस भी लग रही है, कमजोरी है, तो उसके लिए भी बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। डल फील होता है मरीज को बहुत ज़्यादा, बॉडी एक भी रहेगा साथ में, अगर ऐसे लक्षण है तो आप ये मेडिसिन ले सकते हैं। Gelsemium को भी दो दो बूंद सुबह, दोपहर, शाम, दिन में तीन बार यूज़ करना है। अगर फीवर के साथ में आपको वॉमिटिंग की भी टेंडेंसी है, बहुत ज़्यादा वॉमिट हो रहा है, कंट्रोल नहीं हो रहा है, तो उसके लिए आपको यूज़ करना है इपिकैक। अगर आपको वॉमिटिंग हो रहा है तभी यूज़ करें, अदरवाइज़ कोई ज़रूरत नहीं है। तो इपिकैक को थर्टी पोटेंसी में यूज़ करना है, सुबह, दोपहर, शाम, दिन में तीन बार यूज़ करें। अगर ज़्यादा वॉमिटिंग हो रही है तो इसको आप हर दो घंटे पर भी रिपीट कर सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन, अगर आपको ब्लीडिंग टेंडेंसी है, डेंगू फीवर हो गया उसके साथ ब्लीडिंग हो रहा है, ब्लीडिंग टेंडेंसी हो रही है, तो Hamamelis थर्टी पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं यदि ब्लीडिंग टेंडेंसी है तो, अदरवाइज़ ना लें। तो इसको थर्टी पोटेंसी में सुबह, दोपहर, शाम, दिन में तीन बार दो दो बूंद यूज़ करना है इस मेडिसिन का। नेक्स्ट आपको मदर टिंचर बताने जा रही हूँ जो कि बहुत ही इफेक्टिव है। आपका जो प्लेटलेट काउंट कम हो रहा है उसको बढ़ाने में और साथ ही साथ आपकी इम्यूनिटी लेवल को भी बढ़ाता है। तो इसमें फर्स्ट मदर टिंचर है Carica papaya mother tincture. इस मदर टिंचर की आपको बीस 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 बूंद लेनी है, आधे कप पानी में बीस बूंद डाल करके सुबह, दोपहर, शाम, दिन में तीन बार पीना है। तो इस मेडिसिन को लेने से, पपीते से ही बनी है मेडिसिन, तो इस मेडिसिन के यूज़ से आप देखेंगे कि आपका जो प्लेटलेट काउंट है वो धीरे धीरे नॉर्मल होने लग जाएगा।
इसको तीन बार दिन में यूज़ करें। और साथ ही साथ नेक्स्ट मदर टिंचर है ऑसिमम मदर टिंचर। तो ऑसिमम सैन मदर टिंचर जो है, अगर आपकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा वीक हो रही है, बहुत ज़्यादा कमजोरी आ रही है, या आपके रोग प्रतिरोधक जो क्षमता है उसको भी बढ़ाने का काम करता है। तो इस मेडिसिन के आपको 10-10 बूंद दिन में तीन बार सुबह दोपहर शाम वन फोर्थ कप पानी में डाल करके लेना है। तो ये तो बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन मैंने आपको बताया अगर आप डेंगू फीवर से सफ़र कर रहे हैं, और साथ ही साथ अगर आपको वॉमिटिंग की टेंडेंसी है तो आपको कौन सी मेडिसिन लेनी है। इसके अलावा अगर हेमरेजिक कंडीशन है, ब्लीडिंग टेंडेंसी है तो आपको कौन सी मेडिसिन लेनी है वो मैंने आपको बताया है। आप वीडियो को ध्यान से देखेंगे, ध्यान से सुनेंगे तो आपको सब समझ में आएगा। और साथ ही साथ मेडिसिन का नेम जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब मेंशन कर दिया जाएगा, आप उसको देख लीजिए। अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो आप मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप मुझसे अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो उसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा लिंक दिया हुआ है, आप उस पर जा कर के अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। यदि आप डेंगू फीवर से सफ़र कर रहे हैं, आप में ऐसे सिम्टम्स आ रहे हैं कि आपको बहुत ज़्यादा बॉडी एक हो रहा है, हाई ग्रेड फीवर है, हेडेक है, वॉमिटिंग हो रहा है या फिर हेमरेजिक डेंगू फीवर है, तो इन सब केसेस में मतलब लापरवाही मत दिखाइए। आप डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए और डॉक्टर से कंसल्ट करके आप मेडिसिन्स लीजिए। और अगर आप हॉस्पिटलाइज हैं, आपको रिलीफ नहीं मिल रहा है तो भी आप ये मेडिसिन साथ में ले सकते हैं, कोई आप पे साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा इन मेडिसिन्स का। हाँ, रिलीफ ज़रूर मिलेगा। बस ये है कि एलोपैथिक और होम्योपैथिक मेडिसिन्स के बीच में कम से कम एक घंटे का अंतर बहुत ज़रूरी है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब अवश्य कर लें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.